व्हाट्सअप गाइस, मानव तो फिर से आ गए हैं हम रेड की वीडियो लेके। भैया गेम के अंदर काफी सारी चीजें हो रही हैं और हमारा टेन टाइम्स इवेंट आने वाला है कल, नहीं आज ही आ जाएगा भाई। बारह हमारे बच चुके हैं भैया। क्या क्या चीजें आने वाली भाई आज हम देखते हैं कौन कौन से चैंपियंस हैं। वैसे तो भैया जो लोग फ्यूजन कर रहे हैं अपने शार्ड्स आपको ऑलरेडी पुल करने ही पड़ेंगे और समन रश चल रहा है तो मेनली सेक्रेड शार्ड का यहाँ पे शाइन होगा। और लकीली मेरे को काफ़ी सारे सेक्रेड शार्ड दे दी है गेम ने। पिछले दो हफ्ते में आप देख सकते हैं नौ सेक्रेड शार्ड मेरे पास इकट्ठे हो गए हैं, तो I don't think कि मेरे को ज़्यादा दिक्कत होने वाली। बाकी अगले हफ्ते में मेरे पास एंशिएंट शार्ड्स इकट्ठे हो जाएंगे ताकि जो है मेरे को अपने जेम ज़्यादा यूज़ नहीं करने पड़ेंगे टूर्नामेंट के। तो ये तो होगी हमारी काफ़ी अच्छी बात। आइए बात करते हैं कौन कौन से टेन टाइम्स के चैंपियन हैं और कुछ चैंपियंस हैं अच्छे हैं पर ओवरऑल अगर चैंपियन कहेंगे तो ठीक ठाक है, वर्ल्ड बेस्ट चैंपियन नहीं है। हाँ नए प्लेयर्स के लिए तो भाई सारे प्लेयर चैंपियन सारे चैंपियन अच्छे होते हैं, पर ओवरऑल अगर मैं पर्सनल चॉइस देखूँ तो मैं मुझे अपने शार्ट्स अगर पुल करने हैं तो भैया मैं अपने शार्ट्स पुल बहुत ज़्यादा दिल से नहीं करूँगा, खासकर लेजेंडरी चैंपियंस के लिए। ओके, पहला चैंपियन हमारा है बैनर लॉर्ड्स का और भैया हमारे हैं कहाँ गए भाई साहब, या भाई कहाँ, या स्टैगनाइट। अच्छा चैंपियन है, बहुत अच्छा चैंपियन है। मेरे को लिटरली गेम में बहुत ही लेट मिला था, I think तब मिला था कि भाई जब मैंने इसको बस बिल्ड भी शायद बिल्ड भी नहीं करा मैंने इसे, मेरे पास मैडम सेरेस आ चुकी थी। फिर भी बहुत अच्छा चैंपियन है भाई। ए वन पे लगाता है decrease speed, decrease defence and decrease attack का एक लौता चैंपियन, एपिक चैंपियन होता था। तो एक टाइम पे भाई सब बहुत ही क्रेजी स्किल होती थी, अभी भी बहुत अच्छी है। किसी के पास अगर लेजेंडरी चैंपियंस नहीं है तो भी बहुत अच्छी स्किल है, डेफिनेटली आप बिल्ड कर सकते हैं। डंजन्स, हाइड्रा, एरीना कहीं पे भी आप इसको यूज कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया चैंपियन है। नेक्स्ट चैंपियन अगर हम बात करते हैं तो एक और हमारा बैनर लॉर्ड्स का ही है, हमारी लेडी एनाबेल। ये अच्छी है दिखने में काफ़ी ज़्यादा मैडम भाई हमारी हॉट है और खून भैया इनके हाथों से भाई खून और जहर दोनों ही इससे बह रहे हैं। आ, सोलो बॉमल करने के लिए I think इसको यूज़ किया जाता है, पर बिल्डअप क्या है मैंने कभी ट्राई नहीं किया, पर अगर आपके पास है तो आप शायद ट्राई कर सकते हैं। ओके, ए वन पे क्या करती है भाई साहब, टू टाइम हिट करती है और हील है थ्री परसेंट मैक्सिमम इसकी मैक्स एच पी के हिसाब से, साथ साथ attack all enemies hundred percent chance अगर आपको लीच है और hundred percent chance of decrease speed. Okay, इसकी मुझे ध्यान नहीं थी, लीच एंड डिक्रीज स्पीड काफ़ी अच्छी है, तो I think आप इसको हाइड्रा के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। सपोर्ट बेस्ड चैंपियन है और target less than fifty percent turn meter. Okay, ये नहीं देखे थे, अगर किसी का आपका टर्न मीटर फिफ्टी परसेंट से कम है तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो हाँ, डंजन्स के अंदर यूजुअली डंजन्स के एनिमी की जो है टर्न स्पीड लो होती है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। साथ साथ जो है swap H P with ally if this champion is equal और हायर। अगर तो अपने अगर आप सोलो करेंगे तो अपने ऊपर ही रिवाइव एंड डेथ लगा देगी और अपनी ही हीलिंग करती रहेगी। ऑल्सो प्लेस इंक्रीज स्पीड। तो वही काफ़ी सारी चीज़ें इस वाली स्किल के अंदर होती हैं। फोर टर्न कूल डाउन पे है, स्पीड अच्छी होगी, एच पी अच्छी होगी, तो I think आप सोलो इसको कर पाएंगे। पैसिव क्या है भाई, heal the champion fifty percent of the max H P whenever. अगर जैसे ही अगर ये सोलो कर रहे हैं तो अगर ये मर जाएगी तो भाई पचास परसेंट हीलिंग इसको भाई मिल जाएगी। तो अभी आपको पता ही है कितना <laughs> ज़्यादा हीलिंग इसको हो जाता है। नेक्स्ट चैंपियन की अगर आप बात करते हैं तो भैया हमारा है, कहाँ गया भाई, कहाँ गया भाई, सिल्वाइन ऑफ वॉचर्स का भाई कहाँ गया भाई, ये रहा, उसका नाम है भाई क्या है, क्या रुएला, रुएला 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 या रुएला है। I think थोड़े टाइम में हमारा सिल्वाइन वॉचर्स का भी आ जाएगा, क्या कहते हैं, फैक्शन वॉर्स, तब आपके लिए एडवांटेज हो सकती है क्योंकि अभी फैक्शन वॉर्स का फ्यूजन गया है, और सॉरी सिल्वाइन वॉचेस का फ्यूजन का लेजेंडरी चैंपियन गया है और आपको अब इसके भी मिल रहे हैं एपिक चैंपियन। तो भैया क्या करती है, अटैक भी चैंपियन है, तीन टाइम तीन टाइम अटैक करती है, ईच हिट्स पाँच परसेंट टर्न मीटर है और अगर आप हंड्रेड परसेंट बुक करेंगे तो ए वन पे हंड्रेड परसेंट है। तो I think आप इसको फायर नेट के अंदर भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट स्किल में भी तीन या फायर नेट के लिए बहुत बढ़िया चैंपियन है, इसको मैं भूल गया था, इसकी सारी स्किल्स में ही मल्टीपल हिट है, तीन बारी करेगी और सेवेंटी परसेंट चांस है, पर फिर भी काफ़ी ज़्यादा चांस है decrease defence and vehicle land करने का, डिक्रीज स्पीड का। तो ये स्किल फायर नाइट के लिए काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज आपकी हो सकती है। और भी बहुत स्टेजेस के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं इसको, ऐसा नहीं है, पर फायर नाइट के लिए I think बहुत बढ़िया है। Fill turn meter of all allies twenty percent and increase critical hit. तो टर्न मीटर फिल है तो आप एरिना के अंदर यूज़ कर सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा हार्ड हिट नहीं करती और स्किल्स इसकी बहुत ज़्यादा यूजफुल नहीं है। बाकी खाली टर्न मीटर के लिए आप चाहें तो इसको यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास टर्न मीटर नहीं है। और इंक्रीज क्रिटिकल रेट भी ये लगाती है। तो एक्यूरेसी इन डंजन जो है हमारी मैडम का यह है फोर्टी। नेक्स्ट चैंपियन है हमारा ऑक्स का टुहाक the warden, epic sorry void champion है, अच्छा चैंपियन है, हिट भी अच्छा करता है, स्किल्स भी इसकी अच्छी हैं, पर ओवरऑल बेस्ट नहीं कहूंगा, इसके बिना आपकी जिंदगी चल जाएगी। टू टाइम अटैक करता है, ईच हिट है thirty percent chance of increasing cool down, तो कूल डाउन भी है पर बहुत ज़्यादा चांस नहीं है, फोर्टी परसेंट चांस ही है। तो आपका फैक्शन वॉर्स में थोड़ा बहुत डंजन में यूज़ कर सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा उम्मीद भैया आप इससे ना कीजिए। साथ attack all enemy hundred percent chance अगर आप करते हैं तो डिक्रीज स्पीड लगाता है एंड इंक्रीज स्पीड लगाता है अपने ऊपर। हील this champion भाई फिफ्टी परसेंट भाई डैमेज इन्फेक्टेड अगर आपका एच पी कम हो पचास परसेंट अटैक करने से पहले, थोड़ा सिचुएशनल हो जाता है इसलिए थोड़ा है। नेक्स्ट लेकिन attack one enemies steal fifty percent turn meter. सारे चैंपियन आप देख पाएंगे मोस्टली टर्न मीटर को लेके हैं, तो टर्न मीटर के लिए I think आपके लिए काफ़ी अच्छे ये चैंपियन जो हैं हो सकते हैं। क्या करते हैं भाई साहब, Hundred has seventy percent chance, hundred percent chance of placing stun for two turns till hundred percent turn meter if the champion है लेस देन फिफ्टी। या ओके, तो स्टन तो आपका लैंड होगा ही। Okay, has fifty percent chance of placing turn meter hundred percent. Okay, stun तो होगा ही, और साथ ही साथ जो है ये ऑप्शनल है अगर आपकी एच पी लो हो। पैसिव की बात करें, decrease the damage taken by this champion by twenty percent when जब भी इसकी एच पी साठ परसेंट लो होगी तो बीस परसेंट इसको डैमेज जो है कम है। अटैक इन ऑल बैटल्स है हमारा ट्वेंटी। नेक्स्ट जो है हमारा लेजेंडरी चैंपियन है भैया स्टैलस, और भैया डिफेंस में चैंपियन है, अच्छा है। अरीना के अंदर भी यूज होता है, डंजन्स के अंदर भी आप इसको यूज कर सकते हैं। डिफेंस अच्छा है, एच पी काफ़ी अच्छी है, स्पीड थोड़ी लो है पर ओके ठीक है। क्या करते हैं वैसे, attack one enemy two times if target is under any debuff. Okay, each hit decrease turn meter by ten ten percent. तो अगेन आप फायर नेट पे यूज कर सकते हैं और भी कई जगह यूज कर सकते हैं टर्न मीटर लो करने के लिए। Attack all enemies hundred percent chance होगा, यस नहीं, each hit is fifty and पंद्रह पैंसठ परसेंट। भाई लेजेंडरी चैंपियन पे पैंसठ परसेंट स्टन पर टू टाइम अटैक करता है, फिर भी पैंसठ का भी आप लगा लीजिए भाई, सत्तर अस्सी लगा लो। ये स्किल हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए थी, बट कोई बात नहीं, चलिए ठीक है। ओके, नेक्स्ट स्किल है place sixty percent increase defence on this champion for three turn then attack. तो डिफेंस में चैंपियन है अपने ऊपर पहले ही इंक्रीज डिफेंस लगाएगा तो और भी ज्यादा massive damage. Hundred percent chance of placing decrease critical damage जिनकी अटैक हायर है, और डिक्रीज स्पीड लगाएंगे जिनका अटैक इक्वल और इससे लो होगा। तो थोड़ा सिचुएशनल हो जाता है, अपने हिसाब से भाई साहब आप लगा लेना। पैसिव क्या भाई साहब, this enemy sorry enemy attempts place weaken debuff poison reflect. Okay, तो पॉइजन वीकन वगैरह जो है अगेन आपका रिफ्लेक्ट हो सकता है। तो I think hydra के अंदर एडवांटेज हो सकती है इसकी, जो आपका पॉइजन लगा था हाइड्रा वाला। Damage increase five percent of each this target with. Okay, defence in all battles भाई हमारा है थर्टी परसेंट। नेक्स्ट है हमारा भाई डीमन स्पॉन का काउंटेस लीग। मेरे पास ऑलरेडी इसकी दो कॉपी है, मैंने दोनों को ही नहीं बिल्ड किया। एक टाइम पे अगर मुझे मिल जाती तो भाई बहुत कुछ होता, पर इसको थोड़ा मैंने इतना ज़्यादा काउंटेस आंटी को प्यार नहीं दिया। एस्ट्रोलन इसका पार्टनर है, मेरे पास ऑलरेडी एस्ट्रोलन का मैंने फ्यूजन किया था, आ, पर I think आप यूज़ कर सकते हैं। एरिना के अंदर काफ़ी ज़्यादा आपको इसकी एडवांटेज हो सकती है। वन टाइम करेगी भाई साहब, सॉरी टू टाइम अटैक करेगी and fifty percent chance of placing weaken, attack all enemy three time. ये स्किल काफ़ी अच्छी है। Hundred percent chance of decrease speed, each hit है seventy percent chance of decreasing turn meter ten percent. तो थर्टी परसेंट आपका जो है टर्न मीटर लो हो सकता है। तो एरिना में काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल आपको मिल जाता है। साथ साथ जो है attack all enemies, block active skills लगाती है।
ओह भाई टू टर्न्स के लिए, और decrease cool down of ally skill अगर except this champion, okay all ally skill by damage, okay काफ़ी अच्छी स्किल है, पर फाइव टेन कूल डाउन पे है। तो अरीना के अंदर बहुत ज़्यादा यूजफुल एंड फैक्शन वॉर्स में आपको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज दे सकती है। डंजन्स के अंदर अटैक में चैंपियन है तो आपको यूजुअली हो सकता है कि आपको जो है आपका एनिमी मार दे। पैसिव की बात करेंगे तो भाई रिमूव वन डीबफ एस्ट्रोलॉगर्स के साथ हो। एक और पैसिव है फिल the champion terminator, अगर each time an ally receive debuff, तो आपके एनिमी जब भी आपके पार्टनर को भी डीबफ बीकन पॉइजन वगैरह लगेगा तो आप जो है इसका टर्मिनेटर जो है बढ़ता ही चला जाएगा। नेक्स्ट चैंपियन जो हमारा फाइनल चैंपियन है सिल्वाइन वॉचर्स का, जो कि है लेजेंडरी वॉइड चैंपियन। भाई क्या नाम है इसका, क्लाइडिना क्लाइंडना क्लाइंडिनी क्लाइंडना। दिखने में बहुत ही ज़्यादा शानदार है और बहुत ही ज़्यादा कमाल की लग रही भाई हमारी आंटी। भाई क्या करती है इसके बारे में तो मैंने भी नहीं पढ़ा, क्या करती भाई देखते हैं। स्टैट्स एचपी बेस चैंपियन है, एचपी बेस चैंपियन के हिसाब से एचपी इसकी मुझे लग रही है लो, डिफेंस काफ़ी अच्छा है तो I think उसके बैलेंस करने के लिए दे दिया। स्पीड ओके है। अटैक वन एनिमीज है fifty percent chance of placing sleep for one turn, पचास परसेंट चांस बुक करेंगे तो hundred percent chance fill the champion turn meter पर फिफ्टी परसेंट अगर स्लीप प्लेस हो जाता है तो ये थोड़ी गड़बड़ है। सेवेंटी परसेंट चांस बहुत ही ज़्यादा लो है एक लेजेंडरी चैंपियन के लिए, ए वन के लिए। वैसे भी वॉइड चैंपियन है भाई, गिने चुने दुनिया में लोगों के पास ही ये चैंपियन होगा, और टेन एक्स में लेना तो और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। I don't think at least eighty या नाइन्टी परसेंट होना चाहिए था, पाँच पाँच परसेंट आप जो है मास्टरी से अपने क्लेम कर पाते, पर ये काफ़ी ज़्यादा लो है एक वॉइड लेजेंडरी के लिए। जैसे कि सिफी है, सिफी हंड्रेड परसेंट करती है स्लीप ए वन पे, ये है low, it is very low. Okay, I has seventy percent chance of placing decrease speed and leech for on all enemies, ये स्किल भी ठीक ठाक है। Heals all ally twenty percent of max H P, skill अच्छी है, decrease speed and leech and आपको काफ़ी ज़्यादा काम आएगा। साथ साथ block, debuff and revive on death लगाती है टू टर्न्स के लिए, और ये हमारा थ्री टर्न पे है, जैसे कि हमारा कार्डियल लगाता है उसकी भी सेम स्किल है, बहुत ही बड़े स्किल है। I think overall champion काफ़ी ज़्यादा, चैंपियन को काफ़ी ज़्यादा प्यार मिल सकता है, पर ए वन जो है ये ख़राब है। है thirty percent chance of removing completing blocking हमारा incoming damage for first hit on attack one turn पे, थर्टी फिफ्टी परसेंट चांस। तो सेंटिनल स्कल्पचर हमारा चैंपियन था, वो भी ब्लॉक डैमेज आपकी कर देती है, फिफ्टी परसेंट चांस ही है उसका। I think let's see कितना है सेंटिनल स्कल्पचर। I think हमारा नाइट रेवेनेंट की आंटी है, कहाँ गए भाई सेंट, पहले सेंटिनल स्कल्पचर को भाई ढूंढा जाए। और पैसिव क्या है, ट्वेंटी फाइव थर्टी forty या fifty percent chance completely blocking damage. तो ये स्किल भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकती है और इन अरीना के अंदर भी एनोइंग हो सकती है भाई। ये आपका डैमेज पूरा ब्लॉक करना बहुत बढ़िया बात होती है, जबकि आपके ऊपर कोई ब्लॉक डैमेज अनकिलेबल भी नहीं लगा हुआ। और H P in all dungeons forty percent, ये जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा advantage. I think overall champion मेरे हिसाब से पाँच में से पाँच भी हो सकता था, पर ये खराब है, तो I think four point five rating मैं दे सकता हूँ स्टैट्स के हिसाब से। तो भैया ये थे हमारे टेन टाइम्स के चैंपियन। Let's see भाई, देखते हैं हमें क्या मिलता है, क्या इनमें से कोई चैंपियन मिलेगा। एपिक तो भाई मेरे को नहीं चाहिए, पर हाँ लेजेंडरी चैंपियन अगर कोई मिल जाए बाय चांस से तो भैया हमारे लिए बढ़िया हो जाएगा। अभी के लिए इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आई लाइक करिए, चैनल को Please Subscribe कीजिएगा। Thank you.